Friends, I am Harish Demla from Accurate Fortune Astrology. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम एरीज लगन की सीरीज के बारे में चंद्र की प्लेसमेंट डिस्कस कर रहे हैं और आज हम डिस्कस करेंगे कि यदि चंद्रदेव एरीज लगन में sixth हाउस में आ जाएं तो हमें किस तरह के रिजल्ट्स मिलेंगे। दोस्तों, इससे पहले कि हम रिजल्ट्स पे जंप करें, थोड़ा सा देख लेते हैं कि sixth हाउस से हमें क्या मिलता है। किसी भी एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट में, बर्थ चार्ट में हमें sixth हाउस क्या रिप्रेजेंट करता है। दोस्तों, sixth हाउस रिप्रेजेंट करता है हमारी हेल्थ को, हमारे डेट्स को, डिसीजेस को, एनिमीज को, लिटिगेशन को। लिटिगेशन मतलब कोर्ट केसेस। और sixth हाउस हमारी सर्विस का घर है। क्योंकि ये सर्विस का घर है इसलिए ये ऑब्स्टेकल्स का घर भी है, क्योंकि हमारे डेली लाइफ हम यहीं से देखते हैं और डेली लाइफ में ऑब्स्टेकल्स का आना या रहना डेफिनेटली I mean मुमकिन है। और ये हमारे सर्वेंट्स का भी घर है और हमारे पेट्स का भी घर है। स्मॉल पेट्स वगैरह भी हम यहीं से देखते हैं, यानी कि डॉग है, कैट है and I mean any rabbit है, जो भी स्मॉल एनिमल एंड बर्ड्स हैं उनको भी हम यहीं से देखते हैं। और दोस्तों, ये हाउस कहीं ना कहीं क्राइम से भी जुड़ा हुआ है। ये हाउस कोरल्स का हाउस है, लड़ाई झगड़े का घर है। और जो हमारी लाइफ में लड़ाई झगड़े के बाद डाइवोर्स और लिटिगेशंस चलते हैं वो इसी घर से ही चलते हैं। तो यानी कि डाइवोर्स का भी इसी हाउस से ही रिलेशन है। और ये हमारी सर्विस में जो हमारे एनिमीज़ हैं या हमारे अपोनेंट्स हैं उनको भी हम इसी हाउस से देखते हैं। और जो हम डे टू डे लाइफ में कंपीट करते हैं चीज़ों को, कॉम्पिटिशन्स, यानी कि हम किसी कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट करके किसी पोस्ट एंड पोजीशन को हासिल करते हैं, वो भी हम यहीं से देखते हैं। और देखा जाए तो ये हमारे मैटरनल अंकल का भी घर है, यानी फोर्थ हाउस हमारी मदर का है और ये फोर्थ हाउस से थर्ड हाउस है, यानी कि हमारी मदर के जो यंगर सिबलिंग्स हैं उसका भी घर यही है। और दोस्तों, अगर बॉडी पार्ट्स को देखा जाए तो इस घर से हम कहीं ना कहीं लार्ज इंटेस्टाइन वगैरह देखते हैं, यानी कि स्टमक से कहीं ना कहीं इसका रिलेशन है, जो कि हमारे ऑर्गन्स हैं, हमारे स्टमक के नीचे के ऑर्गन्स हैं, वो भी कहीं ना कहीं हम इसी हाउस से देखते हैं।
तो दोस्तों, आपने देखा कि sixth house से हम बहुत बुरी चीज़ें देखते हैं और इसलिए इसको दुष्ठाना हाउस भी कहा जाता है। ये हाउस कोई अच्छा घर नहीं माना जाता, क्योंकि यहाँ हर तरीके की प्रॉब्लम्स ही देखते हैं हम। और moon is very very soft and delicate planet. अगर Moon sixth house में आ जाए तो हम ऐसा मानते हैं कि ये यहाँ पर आके फंस जाएगा, क्योंकि sixth house में किसी ऐसे प्लानेट का रहना अच्छा माना जाता है जो पावरफुल प्लानेट हो, यानी कि मार्स, राहु, इवन सैटर्न। तो ये प्लानेट्स पावरफुल है, they can really fight the obstacles of sixth house और difficulties of sixth house. But moon is a very tender, very emotional, very royal, very I mean soft planet. तो Moon का इस घर में रह के इस घर की चीजों से फाइट करना थोड़ा सा मुश्किल माना जाता है। तो दोस्तों, अब हम देखते हैं कि Moon की प्लेसमेंट अगर इस घर में आ जाए तो हमें किस किस चीज़ का डर रहेगा। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि ये हाउस जो है हमें डोमेस्टिक हैप्पीनेस में डेफिशिएंसी डाल देगा, because fourth house is related to our domestic happiness. वहाँ पर Moon के जाने से हमारे डोमेस्टिक हैप्पीनेस में एक डेफिशिएंसी आ जाएगी, प्रॉब्लम्स आ जाएंगी, डिफिकल्टीज आ जाएगी। We will have to face difficulties in our internal happiness which is related to our house. यहाँ पर हमारी माँ से रिलेशंस भी कोई ज़्यादा अच्छे नहीं रहेंगे। यहाँ से हम मदर से बात बात पे लड़ाई झगड़ा होने का योग बनेगा। और फोर्थ हाउस से और चीज़ें क्या मिलती हैं हमें? हमारी प्रॉपर्टीज़ मिलती हैं। और ये घर डेट का घर है, कर्जे का घर है, तो हमारी प्रॉपर्टीज़ में कर्जा हो सकता है। पहली बात तो ये है कि हमें प्रॉपर्टीज़ मिलने में दिक्कत रहेगी क्योंकि ये डिफ़िकल्टीज़ का हाउस है, और अगर हमें प्रॉपर्टीज़ मिल भी गई तो हम किसी न किसी डेट में ट्रैप हो जाएंगे या हमारी प्रॉपर्टी डेट में ट्रैप हो जाएंगी। और यहाँ पर हमारी प्रॉपर्टीज़ में कई तरह के डिस्प्यूट्स भी चल सकते हैं, लीगल डिस्प्यूट्स चल सकते हैं, लिटिगेशन में भी हम फंस सकते हैं। और हमें अपनी जो व्हीकल्स हैं उनका भी सुख यहाँ नहीं मिलेगा। चाहे हमारे पास व्हीकल्स हो सकती हैं, लेकिन कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स उनके साथ लगी ही रहेगी। स्मूथ रन करने में हमें दिक्कत आएगी अपने व्हीकल्स को, कुछ रिपेयरिंग, कुछ एक्सीडेंट्स, कुछ डिफ़िकल्टीज, कुछ प्रॉब्लम्स, ये सारी चीज़ें हमें इस घर से मिलेंगी और हम अपने व्हीकल्स का जो सुख है उसको ज़्यादा नहीं ले पाएंगे।
और दोस्तों, ये हमारी माँ का घर है। Fourth house is a house of our mother और sixth house जो है वो बीमारी का घर है। तो हमारी मदर की हेल्थ में भी काफ़ी डेफिशिएंसी रहेगी। और यहाँ हम ये मान सकते हैं कि हमारी मदर कहीं ना कहीं सर्विस करती हैं, क्योंकि sixth house का रिलेशन सर्विस से है, लोगों की हेल्प करने से है। और हमारी मदर हो सकता है कोई ना कोई सर्विस करती हो, अगर सर्विस नहीं भी करती होंगी तो उनकी हेल्थ में डेफिनेटली डेफिशिएंसी होगी। इंटरनल हैप्पीनेस की बहुत डेफिशिएंसी आ जाएगी। और ये जो घर है, sixth house जो है, इस घर का लॉर्ड बुध है, छः नंबर राशि वर्गो, यानी कि इसका लॉर्ड बुध है, और जो सिग्निफिकेटर है इस घर के वो मंगल और शनि है। तो बुध और चंद्र देव में वैसे ही नहीं बनती, प्रॉब्लम है। तो जो बुध देव हैं वो क्या रिप्रेजेंट करते हैं? बुध देव रिप्रेजेंट करते हैं हमारी intelligence, logical reasoning, detailed analysis of anything and our communication skill, और ये वो सब जो हमारी डे टू डे लाइफ में चीज़ें यूज़ होती हैं वो बुध देव यहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं। तो कहीं ना कहीं हमारा जो माइंड है वो तो शार्प हो जाएगा यहाँ पर, क्योंकि हमारी जो माइंड है वो कहीं ना कहीं इंटेलिजेंस से जुड़ गया, बुद्धि से जुड़ गया, लॉजिकल रीजनिंग से जुड़ गया, कम्युनिकेशन से जुड़ गया। कम्युनिकेशन में हम अच्छे हो सकते हैं, इंटेलिजेंट हो सकते हैं, और यहाँ पर इमोशनल भी हो सकते हैं, लेकिन हमारे माइंड में यहाँ पर कहीं ना कहीं डिस्ट्रेस रहेगा, हमारा माइंड इजी नहीं रहेगा। It will always be engaged in obstacles, problems, distress. तो यहाँ पर जब ये चीज़ें हमारे माइंड में चलेंगी तो हमारे माइंड में स्टेबिलिटी की बहुत कमी आ जाएगी और हम चीज़ों को इंजॉय नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर Moon के आने से सर्विस का योग बनता है। और दोस्तों, यहाँ पर या तो हम सर्विस करेंगे या हम सर्विस देंगे किसी फील्ड में। और यहाँ पर रह के ज़्यादातर देखा गया है कि लोग जो है कहीं मेडिकल प्रोफेशन में आते हैं, नर्सिंग प्रोफेशन में आते हैं, एचआर प्रोफेशन में आते हैं, या फिर फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ में आते हैं या फिर लिटिगेशन यानी कि कहीं ना कहीं काउंसलिंग वगैरह में आते हैं। तो क्योंकि ये घर जो है हमारी हेल्थ से रिलेशन है इसका, जिससे मेडिकल प्रोफेशन हम रिलेट करते हैं, लिटिगेशन से रिलेशन है इस घर का, जिससे हम काउंसलिंग सर्विसेज या लॉ लॉ से रिलेटेड प्रोफेशन रिलेट करते हैं। और फिर सर्विस यानी कि एक मून क्या है? Moon is a motherly nourishment. तो यहाँ पर हमें इमोशनल सेटिस्फेक्शन तभी मिलेगी जब हम कहीं ना कहीं लोगों की हेल्प करने का काम करेंगे या आ, या कोई नर्सिंग का या मेडिकल प्रोफेशन का या डॉक्टर का काम करेंगे, तो तभी हमें इमोशनल सेटिस्फेक्शन मिलेगी और फिजिकल सेटिस्फेक्शन मिलेगी। और यहाँ से अगर हम आगे देखें तो यहाँ से हम अपने पेट्स को भी बहुत प्यार करेंगे। और कोई ना कोई हो सकता है कि नेटिव किसी ना किसी पेट को रखता हो घर में, यानी कि कोई डॉग या कैट या कोई कोई भी पेट, यहाँ ऐसा योग बनता है। बिकॉज़ मदरली न्यूरिशमेंट कहीं ना कहीं अपने आप को यहाँ जो है सेटिस्फाई करेगी कि करेगी मून की। और यही मैटरनल अंकल का हाउस है। हमारी मैटरनल अंकल से emotional emotional I mean relationship हो सकती है, लेकिन कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स भी रहेंगी, क्योंकि बुध और जो चंद्र है इन दोनों में ज़्यादा बनती नहीं है। ये बुध का पक्का घर है और चंद्रदेव यहाँ आके ज़्यादा खुश नहीं रहेंगे। और दोस्तों यहाँ पर हम जो है थोड़ा सा मूडी हो जाएंगे, थोड़े से हमारे मूड स्विंग्स ज़्यादा रहेंगे। और यहाँ पर डेफिनेटली हमें एक इजी गोइंग लाइफ नहीं नज़र आती। यहाँ पर हमारे फैमिली रिलेशंस यानी कि वाइफ से और मदर से ज़्यादा अच्छे नहीं चलेंगे। ये डाइवोर्स का भी घर है। अगर हमारी सातवें घर में कुछ एफ्लिक्शन हो गई या डिस्टर्ब हो गया और उसका रिलेशन छठे घर से हो गया तो डेफिनेटली हमारे जो है वाइफ से भी रिलेशनशिप जो है वो स्टेबल नहीं रहेगी और कहीं ना कहीं हम डिस्प्यूट्स में फंस जाएंगे, आर्ग्यूमेंट्स में फंस जाएंगे, ऑब्स्टेकल्स में फंस जाएंगे।
और यहाँ से हम क्या देखते हैं? यहाँ से आ, हम ये देखते हैं कि हमारी जो डेली लाइफ है वो किस तरह की रहेगी। तो हमारी डेली लाइफ में काफ़ी स्ट्रेस रहेगा। Because moon से हम माइंड देखते हैं और माइंड यहाँ कंफर्टेबल है नहीं, तो यहाँ हम डेली लाइफ में काफ़ी स्ट्रेस रहेगा। हमारी कम्युनिकेशन में भी काफ़ी उतार चढ़ाव आ सकता है और हमारी कम्युनिकेशन के थ्रू ही हमारी लाइफ में काफ़ी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। और हमारी जो ब्लेसिंग्स हैं प्रॉपर्टीज़ की, व्हीकल्स की, कन्वीनियंसेस की, हैप्पीनेस की, वो यहाँ सब जो है डेफिशिएंट रहेंगी, उनमें काफ़ी डेफिशिएंसी रहेगी और काफ़ी स्ट्रगल करने के बाद हमें ये चीज़ें मिल सकती हैं लाइफ में। तो इस प्लेसमेंट को अगर हम कंक्लूड करें तो ये प्लेसमेंट बढ़िया प्लेसमेंट नहीं है। This is a bad placement in fact. तो दोस्तों अब हम देखते हैं कि यहाँ पर हमें कौन से नक्षत्र मिलते हैं। यहाँ से दोस्तों हमें नक्षत्र मिलते हैं। पहला नक्षत्र हमने जो कल यहाँ पर छोड़ा था वो नक्षत्र था सूर्य का, उत्तर फाल्गुनी। उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र इस राशि में ज़ीरो से टेन डिग्री तक है। तो सूर्य से Moon की अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। अगर इस नक्षत्र में Moon है तो डेफिनेटली हम ये मान सकते हैं कि Moon में थोड़ी अच्छी स्ट्रेंथ रहेगी और काफ़ी चीज़ों को जो है यहाँ Moon फेस करेगा, डिफ़िकल्टीज़ को चैलेंजिंग वे में फेस करेगा। लेकिन हमें सूर्यदेव की प्लेसमेंट डेफिनेटली ये बताएगी कि ये रिजल्ट्स हमें किस तरह के मिलेंगे। अगर सूर्यदेव की प्लेसमेंट अच्छी है, यानी कि अगर फिफ्थ हाउस में ही सूर्य बैठे, तो यहाँ पर हमें डेफिनेटली ऑब्स्टेकल्स फेस करने के बाद कुछ ना कुछ गेन ज़रूर मिलेंगे। अगर सूर्यदेव की प्लेसमेंट फोर्थ हाउस में भी हो जाती है तो हमें प्रॉपर्टी ज़रूर मिलेंगी, but we will have to face lot of obstacles और हमारे प्रॉपर्टीज़ में डेट भी ज़रूर होंगे, डिस्प्यूट्स भी हो सकते हैं। और अगर सूर्यदेव की प्लेसमेंट यहाँ सातवें घर में आ गई डेबिलिटेटेड साइन में, तो हमारा मदर के साथ साथ हमारी वाइफ का घर भी खराब हो जाएगा यहाँ। अगला नक्षत्र अगर हम यहाँ देखें तो चंद्र का हस्ता नक्षत्र आता है। हस्ता नक्षत्र 10 डिग्री से लेके तेईस point two, twenty three point two degree तक फैला हुआ है। हस्ता नक्षत्र चंद्र का खुद का ही नक्षत्र है और यहाँ मून काफ़ी कंफर्टेबल रहेंगे। देखिए, दो चीज़ें हैं। Moon is in the house of Mercury. Mercury does not have any I mean good relationship with moon, but Hasta nakshatra definitely will support moon to I mean face difficulty and challenges and I mean lead a lead a path. तो यहाँ पर अगर हस्ता नक्षत्र में चंद्र होते हैं तो कहीं ना कहीं ये काफ़ी चीज़ें को, काफ़ी डिस्ट्रेस को हैंडल कर लेंगे। और अगला नक्षत्र यहाँ पर आता है चित्रा नक्षत्र, मंगल का। चित्रा नक्षत्र यहाँ 23.2 से पूरा फैला हुआ है और आगे चला जाता है नेक्स्ट साइन में, लिब्रा साइन में। तो अगर 23.23.2 से लेके 30 डिग्री तक अगर चंद्रदेव बैठे हैं तो वो आपको चित्रा नक्षत्र में मिलेंगे। और चित्रा नक्षत्र मंगल देव का नक्षत्र है, यहाँ मून की जो एनर्जी है वो फायरी हो जाएगी। तो मून में मंगल की एनर्जी आ गई तो यहाँ पर Mangal will be stronger, initiative लेने में मंगल मून तेज हो जाएगा, डायनामिक हो जाएगा, रिस्क टेकिंग हो जाएगा और थोड़ा फायरी भी हो जाएगा। सूर्य में भी ये रिजल्ट्स मिलेंगे, लेकिन यहाँ मंगल जो है ये will power देगा यहाँ पर मून को। तो यहाँ पर moon will definitely be more active and more dynamic in taking risk and decisions. लेकिन फिर भी मून में मंगल की एनर्जी को हम बहुत अच्छा नहीं मानते, क्योंकि मार्शल एनर्जीज में जब इंसान का माइंड जो है ना एक्शन ओरिएंटेड हो जाता है तो उसमें थॉट प्रोसेस की कमी आ जाती है, उसमें सोच की कमी आ जाती है। वो डिसीजन बड़े फास्ट लेने लगता है और बाद में देखता है कि इस डिसीजन लेने के बाद मुझे कितना नुकसान हुआ है। लेकिन फिर भी यहाँ चैलेंजेस बहुत हैं, डिफ़िकल्टीज बहुत हैं, प्रॉब्लम्स बहुत हैं, ऑब्स्टेकल्स बहुत हैं, लड़ाइयाँ बहुत हैं, कॉम्पिटिशन्स है। तो यहाँ पर मंगल की energy will definitely support moon's energy, क्योंकि ये कंपटीशन का भी घर है। और यहाँ पर आपके पास बुध का ब्रेन है, मून का माइंड है, इमोशंस हैं, और मार्शियल एनर्जी अगर आ जाए तो यहाँ कॉम्पिटिशन्स क्लियर होने का अच्छा योग बनेगा। और हम क्या देखते हैं, बारहवें चौथे घर से हम देखते हैं अपनी ट्वेल्थ की एजुकेशन, और यहाँ पर चंद्रदेव ट्वेल्थ की एजुकेशन में ऑब्स्टेकल्स पैदा कर देंगे।
हो सकता है ट्वेल्थ करने में हमें बड़ी दिक्कत आए। अगर हमारा फिफ्थ हाउस संभला हुआ, यानी ग्रेजुएशन का हाउस संभला हुआ, तो हम ग्रेजुएशन में जाके और अच्छा स्कोर कर लेंगे, सक्सेसफुली अपनी एजुकेशन को कंप्लीट कर लेंगे। अगर हमारा फिफ्थ हाउस भी बिगड़ा हुआ है तो आदमी को ट्वेल्थ की एजुकेशन लेने में भी दिक्कत आ जाएगी और वो पढ़ाई छोड़ देगा, क्योंकि फोर्थ हाउस का रिलेशन sixth हाउस से हो गया और sixth हाउस जो है दुष्ठाना हाउस है, बैड हाउस है चार्ट का। तो दोस्तों यहाँ पर हम मान सकते हैं कि एजुकेशन के मामले में, सेकेंडरी एजुकेशन के मामले में भी इंसान फॉर्चुनेट नहीं रहेगा, उसे मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। और यहाँ पर किसी मैलेफिक प्लैनेट का एस्पेक्ट आ गया या साथ में बैठ गया, यानी कि राहु केतु टाइप या सैटर्न, तो डेफिनेटली इन रिजल्ट्स में और दिक्कत आ जाएगी, ये प्रॉब्लम्स और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगी और इंसान को एक बहुत बड़े संघर्ष में से निकलना पड़ेगा। तो दोस्तों देखा, ये जो है इट ऑल डिपेंड्स कि कौन सा प्लानट किस हाउस में है, वो किस तरह का हाउस है, वहाँ क्या क्या एनर्जीज हैं, कौन उसके सिग्निफिकेटर हैं और वो किस नक्षत्र में बैठा हुआ है, उस नक्षत्र के लॉर्ड की प्लेसमेंट क्या है। ये सारी चीज़ें देखने के बाद you can definitely arrive at some results. अगर इसमें से जितनी ज़्यादा चीज़ें पॉजिटिव हैं उतनी ज़्यादा ब्लेसिंग्स रहती है रिजल्ट्स में, और जितनी ज़्यादा चीज़ें नेगेटिव है उतनी ज़्यादा नेगेटिविटी रहती है। I think uh, uh, this is all for the day, and uh, uh, I hope uh, you have liked uh, this uh, discussion. And uh, if you really like uh, my channel, then don't uh, forget to subscribe it immediately. And we'll be releasing very important uh, uh, videos uh, shortly, which can benefit you in many respects. So my number is 9899105355. If you want to contact me, just dial this number. So have a good day, have a good time, goodbye.